नमस्कार, कार्यक्रम जीवन शैली में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ विश्वबन्धु पाण्डेय। दर्शकों, आज हम अपने इस कार्यक्रम में एक बहुत ही खास विषय पर बातचीत करने जा रहे हैं और आज का विषय है श्री कृष्ण जन्माष्टमी की प्रासंगिकता। और इस विषय पर बातचीत करने के लिए हमारे स्टूडियो में दो खास मेहमान मौजूद हैं, उपस्थित हैं। आइए उनसे आपकी मुलाकात कराते हैं। सबसे पहले डॉक्टर शैलेश कुमार तिवारी जी, जो कि विभागाध्यक्ष हैं व्याकरण विभाग के और उत्तराखंड संस्कृत विश्वविद्यालय से। सर आप हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे दूसरे मेहमान हैं डॉक्टर प्रकाश पंत जी, जो कि सहायक प्रोफेसर हैं शिक्षा शास्त्र विभाग के उत्तराखंड संस्कृत विश्वविद्यालय के। आप दोनों ही मेहमानों का हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
डॉक्टर शैलेश जी, सबसे पहले हम आपसे शुरुआत करेंगे कार्यक्रम की। आज हम जन्माष्टमी की प्रासंगिकता इस विषय पर बातचीत करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले, क्योंकि भगवान कृष्ण के जन्म के बारे में और किन परिस्थितियों का जन्म हुआ है, निरंतर और हमेशा से ही हम मीडिया के माध्यम से, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया और बहुत सारे धर्म ग्रंथों के माध्यम से इस विषय पर हर व्यक्ति अपनी जानकारी रखता है, जानकारी उन्हें होती है। लेकिन आपके मुखारविंद से, आपके द्वारा हम जानना चाहेंगे कि भगवान श्री कृष्ण का जन्म कब हुआ और किन परिस्थितियों में हुआ। जी।
सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयं नुमः। बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने।
जी।
यद्यपि सबको ज्ञात है, फिर भी आपने पूछा तो इसी बहाने कुछ चर्चा तो हो ही जानी चाहिए। भगवान के जन्म के बारे में भविष्य पुराण में आता है कि सिंह राशि स्थिते सूर्ये गगने जल जलदाकुले मासी भाद्रपदेष्टम्याम कृष्ण पक्षेर्धरात्र के वृष राशि स्थिते चंद्रे, वृष राशि स्थिते चंद्रे, अर्थात जब सूर्य सिंह राशि पर थे
हम्म। चंद्र।
जी।
और सिंह राशि स्थित सूर्य गगने जलदाकुले, पूरे आकाशमंडल में बादल फैले हुए थे, तो मासी भाद्रपदे अष्टम्याम, भादो महीने की अष्टमी तिथि, कौन सी अष्टमी? कृष्ण पक्ष के अर्धरात्र के, कृष्ण पक्ष अर्धरात्र के, यानी कि कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को आधी रात में, उस समय चंद्रमा वृष राशि स्थित चंद्रे, वृष राशि पर जब चंद्रमा थे और नक्षत्रे रोहिणी युते, रोहिणी नक्षत्र चल रहा था, उस समय भगवान स्वयं युधिष्ठिर से बता रहे हैं
कृष्ण पक्ष। हम्म, बारह बजे। नोहिर हाँ, रोहिणी होते।
जी।
कि वसुदेवे वसुदेवेन देवक्याम अहम जातो जनाः स्वयं, अहम जातो जनाः स्वयं, अर्थात भगवान स्वयं बता रहे हैं युधिष्ठिर से कि ऐसे शुभ मुहूर्त में वसुदेव और देवकी के द्वारा मैं स्वयं प्रकट हुआ।
तब से यह अष्टमी व्रत शुरू है। तो हम कह सकते हैं कि भादो महीने की कृष्ण पक्ष की अष्टमी को आधी रात में रोहिणी नक्षत्र में बवकर्ण में भगवान का जन्म हुआ। दूसरा प्रश्न आपका था कि किन परिस्थितियों में जन्म हुआ, तो इसके लिए तो बहुत प्रसिद्ध है, भगवान ने कहा है कि यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, अर्थात जब जब धर्म की हानि होती है, अधर्म की वृद्धि होती है, तब तब धर्म की स्थापना के लिए, साधुओं अर्थात सज्जनों की रक्षा के लिए, दुर्जनों के पतन के लिए मैं अवतार लेता हूँ, किसी न किसी रूप में प्रकट होता हूँ।
जी। बिल्कुल।
ये प्रसिद्ध वचन है, पर इतना ही नहीं है।
जी।
श्रीमद् भागवत में भगवान कहते हैं, एक अन्य प्रसंग में कहा गया है कि मर्त्यावतारस्त्युह मर्त्य शिक्षणम रक्षो बधायै न केवलम विभो।
बिल्कुल।
भगवान का जो अवतार होता है वो केवल राक्षसों को मारने के लिए नहीं होता है। क्यों? जिस भगवान के संकल्प मात्र से इतने ब्रह्मांडों की सृष्टि हो सकती है, जिस परमात्मा के संकल्प मात्र से सबका संहार हो सकता है, फिर दो चार राक्षसों को मारने के लिए भगवान को धरती पर आना पड़ता है, ये बात नहीं है। वस्तुतः मर्त्यावतारस्त्युह मर्त्य शिक्षणम, वो हमसे जुड़ने के लिए और अपने साथ जोड़ने के लिए भगवान इस रूप में अनेक रूप में अवतार लेते हैं। और एक ब्याज है, एक बहाना है कि जब जब असुरों की अभिवृद्धि होगी, दैवी संपदाओं की क्षति होगी, तब तब मैं अवतरित होऊंगा।
बिल्कुल।
तो जब विकट परिस्थिति आती है, जब कोई सारी दिशाएं अधर्म से आच्छादित हो जाती हैं, तो भगवान को आना पड़ता है।
बिल्कुल। डॉक्टर साहब, आपने बहुत ही अच्छे श्लोक के साथ यदा यदा ही धर्म से ग्लानिर्भवतु भारत। पंत जी, भगवान की, क्योंकि आज हम जनमाष्टमी की प्रासंगिकता इस विषय पर, गंभीर विषय है, इस पर बातचीत कर रहे हैं, और समाज को क्योंकि जनमाष्टमी के जो व्रत है, पूजन है, वो हमेशा से ही लोग बहुत करते हैं, उत्साहित होकर के करते हैं, भगवान का जन्मोत्सव है।
जी। जी।
हम जानना चाहेंगे कि व्रत को मनाने के पीछे क्या कारण हो सकते हैं। जी डॉक्टर साहब।
धन्यवाद। जैसा अभी डॉक्टर साहब ने बताया कि जब जब धर्म की हानि होती है तब तब भगवान अवतरित होते हैं।
जी।
तो मैं समझता हूँ पहला कारण तो ये है कि भगवान स्वयं मृत्युलोक में अवतरित होकर के आए मनुष्य के रूप में। तो जो हम मृत्युलोक के वासी हैं उनके लिए सबसे पहला कारण तो यही है कि भगवान हमारे लोक में आ गए तो हम उनका अर्चन करें, वंदन करें, पूजन करें। और भागवत महापुराण में तो नवधा भक्ति, आत्मनिवेदनम, अर्चनम, वंदनम, पूजनम, पाद सेवनम, ऐसे करके तो उनका पूजा का विधान।
जी।
तो ये तो हो गया पूजा। अब कौन से और कारण हो सकते हैं, जैसे डॉक्टर साहब ने यदा यदा ही धर्मस्य कहा, ये बहुत ही प्रसिद्ध और बहुत ज़्यादा बहुश्रुत सुना जाने वाला, बोला जाने वाला श्लोक है श्रीमद् भगवद गीता का। इसी को गोस्वामी तुलसीदास जी ने कहा, जब जब होई धर्म के हानि, बाढ़ ही असुर अधम अभिमानी, तब तब लय प्रभु विविध शरीरा, हरहि कृपा निधि सज्जन पीरा।
जी।
और इसके बाद जैसे भविष्य पुराण का उल्लेख हुआ, हम मार्कंडेय पुराण की जब बात करते हैं, वहाँ पर दुर्गा सप्तशती में आता है वर्णन, इत्थम यदा यदा बाधा दानवोत्था भविष्यति तदा तदावतीर्याहम करिष्यामि अरिक्षंक्षयम। तो इस प्रकार से वो चाहे देवी का अवतार हो, चाहे राम का अवतार हो, चाहे कृष्ण का अवतार हो। मैं यहाँ पर पांडे जी ये बताना चाहूँगा हमारे दर्शकों को विशेष रूप से, जैसे भाद्रपद कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि, भगवान विष्णु के जो दस अवतार हैं उसमें से आठवां अवतार ये माना जाता है कृष्ण का।
जी।
तो आठवां अवतार हो गया और अष्टमी तिथि हो गई। तो यहाँ पर ये आठ आठ अंक का एक विशेष जो महत्व है। और अष्ट सिद्धि या नवनिधियों की जब हम बात करते हैं तो भगवान धरातल पर आए हैं तो उनकी पूजा करना, फिर जिन माताओं बहनों को पुत्र प्राप्ति की कामना हो वो उसके लिए पुत्र प्राप्ति के लिए भगवान श्री कृष्ण का अर्चन वंदन और पूजन करते हैं, व्रत उपवास रखते हैं।
जी।
तो एक दूसरा कारण ये हो गया।
जी।
तीसरा इसमें सबसे महत्वपूर्ण कारण है भगवान श्री कृष्ण के बाल रूप की पूजा। बाल रूप का जैसे हम देखते हैं बाल मुकुंद कह लीजिए, मुरलीधर कह दीजिए, माधव, गोविंद, कृष्ण, ऐसे। तो भगवान के बाल रूप का वर्णन करता हुआ एक अत्यंत सुंदर पद्य मुझे याद आ रहा है, जिसमें छोटा बालक अपने हाथ से पैर के उंगली को, अंगूठे को मुंह में जो है डाल रहा है, तो उस प्रकार का वर्णन किया है।
जी।
करारविंदेन पदारविंदम मुखारविंदे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालं मुकुंदं मनसा स्मरामि। तो भगवान बाल मुकुंद की जो विभिन्न बाल लीलाएं हैं, माता पुत्र के साथ किस प्रकार से स्नेह करती है और उनको ये मालूम, यशोदा को इधर जैसे देवकी और यशोदा जो दोनों माताएं हैं, इनके यहाँ जब पुत्र प्राप्त मतलब पुत्र का जन्म हुआ उन्होंने वहाँ पहुँचा दिया और अलौकिक शक्ति संपन्न पूरे मुंह में ब्रह्मांड के दर्शन कराने वाले अलौकिक दिव्य बालक।
जी।
तो इस प्रकार से माताओं बहनों के द्वारा संतान प्राप्ति के लिए विशेष रूप से जो भगवान श्री कृष्ण की उपासना, अर्चन और वंदन किया जाता है, ये मुझे लगता है कि और जो धर्म, जब धर्म की थोड़ी सी कमी दिखाई देती है तो विभिन्न रूपों में, चाहे वो राम के रूप में हो, कृष्ण के रूप में, भगवान ने अवतार लिया है, तो इनकी पूजा तो जितनी व्यापकता से आज पूरे लोक में है, तो मैं समझता हूँ ये मुख्य कारण है।
बिल्कुल। और जब जब पाप बढ़ता है, धर्म की हानि होती है, तब तब भगवान जन्म लेते हैं और दुष्टों का संहार करते हैं। बहुत ही सुंदर डॉक्टर साहब आपने बताया है। शैलेश जी, कृष्ण जन्माष्टमी व्रत के विधान के बारे में, हालांकि सभी लोग करते हैं, व्रत करते हैं, पूजन करते हैं, फलाहार करते हैं, उसके बाद में पूजन अर्चन और आरती करने के बाद में भगवान को अर्पण करते हैं, तब भोजन की प्राप्ति करते हैं। लेकिन आपसे हम जानना चाहेंगे कि जो कृष्ण जन्माष्टमी का व्रत है, इसका विधान क्या है शास्त्र अनुरूप? जी।
बहुत सुंदर। अभी आपसे मैंने बताया कि जब कंस का अत्याचार हो गया था, पूरी पृथ्वी पाप से त्रस्त हो चुकी थी, पृथ्वी ने अनुरोध किया, भगवान का अवतार हुआ।
जी,
अब उस अवतार दिवस को यानी अष्टमी को हम व्रत रूप में मनाएं, इसका विधान क्या है, ये आपका प्रश्न है।
जी।
ठीक यही प्रश्न युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा है।
जी।
तो भगवान श्री कृष्ण ने बताया है स्वयं अपने मुख से इस व्रत के बारे में, विधान के बारे में कि हे युधिष्ठिर जी, जब कंस वध के बाद मैं अपनी माँ देवकी से और पिता वसुदेव जी से मिला, तो मिलने के बाद वो लोग हमें गले लगाकर रोने लगे।
जी,
सारे नगरवासी वहाँ उपस्थित हो गए। अब बात चल रही थी, उसी क्रम में नगरवासियों ने भगवान श्री कृष्ण से प्रार्थना की कि प्रभु, आपने जन्माष्टमी कृष्ण अष्टमी को जन्म लिया, आप कुछ ऐसा हमें विधान बताइए या कुछ ऐसा कार्य कर दीजिए कि यह आपका जन्मोत्सव वैकुंठ से भी अधिक फलदायक हो जाए।
जी।
तो वहाँ मथुरावासियों की प्रार्थना को सुन करके भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं इस व्रत का विधान किया। अब विधान तो बहुत लंबा विषय है वो, क्योंकि समय बहुत सीमित है।
बिल्कुल।
केवल मैं संकेत मात्र करूंगा, निदर्शन मात्र करूंगा, क्योंकि ये तो एक पुराण की बात है। प्रायः पुराणों में, गर्ग संहिता आदि अनेक ग्रंथों में भगवान श्री कृष्ण की चर्चा है, कथा है, इनके व्रतों का विधान है। और हमारे सनातन धर्म में अलग-अलग संप्रदायों के अनुसार भी व्रत का विधान है। प्रायः जब निशीथ में अष्टमी हो तो उस दिन हम इस व्रत को मनाते हैं।
जी।
हालांकि जब भगवान का जन्म हुआ उस समय सूर्योदय से लेकर आधी रात तक अष्टमी तिथि ही थी और रोहिणी नक्षत्र ही था।
लेकिन बाद में भक्तों को लगा कि जब हमारे भगवान आए उस समय अष्टमी तिथि थी, अतः हम अष्टमी को ही व्रत रूप में मनाएंगे। किसी ने कहा कि नहीं, रोहिणी नक्षत्र था इसलिए रोहिणी नक्षत्र जब आएगा तब हम मनाएंगे। किसी ने कहा कि सूर्योदय काल में भी तो अष्टमी ही थी और व्रत का आरंभ प्रायः सूर्योदय काल से होता है, अतः आधी रात को अष्टमी हो या न हो, सूर्योदय काल में भी अष्टमी हो जाए हम उसको मनाएंगे।
जी।
ठीक इसी तरह से रोहिणी नक्षत्र वालों ने कहा कि यदि सूर्योदय काल में हमें थोड़ी भी रोहिणी मिल गई, हम उसको पूरा दिन मानकर उसी को हम मनाएंगे। तो इस तरह से इसमें अनेक परंपराओं का जन्म हुआ, अनेक तरह से भगवान की व्रत मनाने की परंपरा प्रारब्ध हो गई।
जी।
तो उस हिसाब से हम देखेंगे तो अलग-अलग परंपराओं में व्रत के अनुष्ठान के नियम भी कुछ अलग-अलग हैं और उन परंपराओं का नियम उन्हीं परंपराओं से जानना भी चाहिए।
बिल्कुल।
जो सामान्य लोग हैं उनके लिए तो यही है कि एक दिन पहले भगवान से प्रार्थना करें, भगवान से अनुमति लें कि प्रभु आप हमें अनुमति प्रदान करें कि हम कल आपका व्रत कर सकें, आपसे हम जुड़ सकें।
जी।
सुबह से व्रत को धारण करें। नित्य क्रिया आदि के बाद दोपहर में, हालांकि भविष्य पुराण में तो कहा गया है कि मध्याह्न काल में स्नान करें, पर अन्य ग्रंथों के अनुसार जब समुचित हो प्रवाहन में स्नान आदि करके भगवान का ध्यान पूजन सामान्य कर लें और उस दिन बाह्य प्रपंचों से रहित होकर, बाह्य भोगों से रहित होकर भगवान के प्रति समर्पित भाव से भगवान का ही चिंतन करते रहें और मध्याह्न के बाद ही भगवान के जन्मोत्सव की तैयारियां शुरू कर दें।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
तैयारियों में कैसे तैयारी करनी है तो बड़ा सुंदर भगवान ने स्वयं अपने मुंह से बताया है।
बिल्कुल।
मैं संकेत करता हूं और ज़्यादा जो जिज्ञासु हैं, जो जानना चाहते हैं, मैं उनको बता देता हूं कि भविष्य पुराण के उत्तर पर्व का पचपनवा अध्याय, पचपन अध्याय नंबर में आप देखेंगे तो पूरा इस अष्टमी के व्रत का विधान वहाँ मिल जाएगा कि कैसे झांकी सजानी है।
हम्म। हाँ, पूरा विस्तार से।
जो झांकी हम लोग सजाते हैं जो उत्सव के लिए, वो कोई अपने मन से कल्पित नहीं है।
जी।
तो वहाँ बताया है कि प्रसूति गृह बनाएं, फिर वहीं पर जो पहरेदार हैं सोए हुए हैं, इस तरह की झांकी तैयार करें। वो पूरा वहाँ बत, बताया गया है कि ऐसे ऐसे भगवान की जयंती मनाने की तैयारी करें और जब आधी रात का समय आ जाए, जब भगवान का उस समय जन्मोत्सव मनाएं, पुरुष सूक्त आदि से उनकी स्तुति करें, विधिवत पूजन करें।
जी।
इस तरह से एक सामान्य विधान है।
बिल्कुल।
यदि पुरुष सूक्त आप नहीं जानते हैं तो भगवान का नाम सबसे सरल, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे।
कृष्ण कृष्ण हरे हरे।
हालांकि यदि आप भविष्य पुराण देखेंगे तो वहाँ भगवान के नाम भी दिए हुए हैं कि आज जनमाष्टमी के दिन या जब जनमाष्टमी हो उस दिन किन किन नामों से भगवान की स्तुति करें।
क्या कहकर स्तुति करें, इस सब का वहाँ विधान है। आप वहाँ से विस्तार से जान सकते हैं।
जी
सामान्यतः भगवान का जो नाम आप जानते हो उस नाम से आप स्तुति करें, स्तुति करें, पूजा करें, प्रसाद लें। इस तरह से इस व्रत को आप मनाएं। ये सामान्य नियम है व्रत का।
बिल्कुल। और भक्ति सागर हैं, भक्ति के भूखे हैं भगवान, और भक्ति से, भाव से अर्चन करेंगे, पूजा अर्चन करेंगे तो निश्चित रूप से भगवान प्रसन्न होंगे, आशीर्वाद रखेंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल
और हमारी जो जीवन शैली आजकल के जो मॉडर्न टाइम्स की अगर हम बात करें, आजकल का जो आधुनिक काल है, इसमें बहुत अच्छे ढंग से हम रह सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सर।
पंत जी, हम जानना चाहेंगे कि विधान अभी डॉक्टर साहब ने बताया है, तो कृष्ण जन्माष्टमी व्रत में फलाहार है, आहार है, जल ग्रहण आदि है, तो इसके कुछ नियम और समय के बारे में ये भी जानना चाहेंगे, क्योंकि जो दर्शक होते हैं काफ़ी उत्सुक होते हैं किस तरह के नियम हमें पालन करने चाहिए जब हम फलाहार करें, जल ग्रहण करें, भोजन करें। जी डॉक्टर साहब।
जी धन्यवाद। इसमें जैसा अभी डॉक्टर साहब कह रहे थे, भविष्य पुराण का उल्लेख किया, वहीं पर भविष्य पुराण में पचपनवें अध्याय में ही लिखा, उपवासः सविज्ञेयः सर्वभोग विवर्जितः।
जी।
विवर्जित है।
तो यानी कि सभी प्रकार के भोगों से दूर रहना उपवास है। और उपवास शब्द का एक दूसरा सामान्य अर्थ है समीप में रहना। तो किसके समीप में रहना? यानी कि प्रभु के समीप में रहना, भगवान के समीप में रहना, उनके मंदिर में, उनके मूर्ति के आसपास रहना, वहाँ पर बैठ करके मंत्र या नामोच्चारण, जप आदि करना।
जी।
अब विषय आता है कि आहार कैसा होना चाहिए। फलाहार ले तो व्रत है, उपवास है, तो निश्चित रूप से जो हम भोग उपभोग जो रोज की खाद्य सामग्री है उसको नहीं करेंगे। तो इसमें जो सामान्य रूप से लोग हैं वे निराहार रहें, एक तो विषय ये हो गया। तो उसमें जल ले लेंगे, जल ले सकते हैं, परंतु जल से शरीर की आवश्यकताओं की पूर्ति यदि नहीं हो पा रही है तो फल ले सकते हैं।
बिल्कुल।
तो जल और फल के अतिरिक्त यदि किसी व्यक्ति को फिर और कुछ हविष्यान्न लेना है तो वे कुट्टू का और जो है सिंघाड़े के आटे के कुछ ऐसे पकवान, कुछ ऐसे व्यंजन उनको ले सकते हैं। परंतु यहाँ पर पांडे जी, मेरा अपना मानना यह है कि इसमें समाज में जो माताएं बहनें हैं, जो अपने धर्मानुरागी भक्तजन हैं, उनमें भी अलग-अलग मान्यताएं प्रचलित हैं। कुछ लोग दिन में निराहार रहेंगे या फलाहार करेंगे, जैसे मैंने कहा जल और फल या दूध आदि का सेवन कर लेंगे। रात्रि में ये जो मैंने कुट्टू का, सिंघाड़े का, सेंधा नमक का इसका उपयोग बताया, इसको रात्रि में 12 बजे भगवान की आरती करने के बाद फिर इसका सेवन करेंगे।
जी।
परंतु कुछ लोग ये चीज़ें दिन में जल और फल के साथ में ले लेते हैं और रात्रि में पूरा भोजन ग्रहण कर लेते हैं। परंतु यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि भोजन जो है शुद्ध सात्विक हो।
जी।
सात्विक से तात्पर्य है कि तामसिक न हो, तमोगुण से युक्त न हो, उसमें उस प्रकार के जो विभिन्न त्याज्य चीज़ें हैं उनका हम त्याग कर दें और जो चीज़ें भगवान को हम अर्पित कर सकते हैं, जिनका भोग लगा सकते हैं। और जब कृष्ण कन्हैया की बात आती है, यहाँ पर तो तुलसी दल उसमें रख करके भगवान को भोग लगा करके नैवेद्य अर्पण करके तत्पश्चात ग्रहण करने की परंपरा है, ये सभी को इसकी जानकारी है भी।
जी।
अब जो व्रत खोलने की विधि है, कुछ रात्रि में बारह बजे के बाद कर लेंगे और कुछ रात्रि में भी नहीं करेंगे, वो अगले दिन जा करके खोलेंगे, इसमें अलग अलग। परंतु किसी को बहुत ज़्यादा इसमें चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, जिसकी जैसी स्थिति है वो उसके अनुसार करें। और बच्चे और बूढ़े हैं, कुछ लोग दवाइयों का सेवन करते हैं तो वो उसी हिसाब से अपने को, लेकिन सात्विक ही भोजन हो।
जी।
अगर भोजन ले रहे तो सात्विक लें, और फलाहार जो रहते हैं तो वो फलाहार रहें। जैसे डॉक्टर साहब से हम चर्चा कर रहे थे तो उसमें जब हम निराहार की बात करते हैं तो उसमें केवल जल आएगा। आप फलाहार करते हैं तो जल ले सकते हैं, फल ले सकते हैं और कुछ उसमें दुग्ध आदि ले सकते हैं। बाकी ये जो अन्य चीज़ें हैं इनको ले लें। तामसिक भोजन जो है वो वर्जित रहेगा।
बिल्कुल। और अगर हम अपनी जीवन शैली को भी देखें, जब हम भगवान का व्रत करते हैं, एक संयमित जीवन हो जाता है, दिनचर्या उस दिन काफ़ी संयमित रहती है, आहार बहुत संयमित हो जाता है, फलाहार कर रहे हैं, हमें कई सारी जो चीज़ें हैं, अगर आज के समय में भी देखें तो इसका एक जो वैज्ञानिक दृष्टिकोण है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है।
बिल्कुल।
डॉक्टर साहब, आज जो है कृष्ण जन्माष्टमी आज से ही नहीं, प्राचीन काल से और बहुत समय से, हमेशा से ही, भगवान के जन्म से ही ये प्रसिद्ध है, लोकप्रियता जो है इसकी बहुत ज़्यादा है, अधिकता है। लेकिन आज के समय में भी हम देखते हैं जो हमारे आधुनिक शिक्षा ले रहे हैं शिक्षार्थी, लेकिन जन्माष्टमी की बात करें, भगवान के पूजन अर्चन की बात करें तो भक्ति में कहीं कमी दिखाई नहीं देती है। तो आपसे हम जानना चाहेंगे शैलेश जी कि जो भगवान की ये जो जन्माष्टमी है, श्री कृष्ण जन्माष्टमी है, इसकी जो लोकप्रियता है, इसके बारे में आज के समय पर आपके क्या विचार हैं? जी।
देखिए, इसकी लोकप्रियता बहुत पहले से ही रही है, आरंभ से ही रही है, क्योंकि भगवान की जो लीला है या कृष्णावतार पर आप पूरा ध्यान देंगे तो भगवान के विविध स्वरूप को आप देखेंगे।
जी। बिल्कुल। जी।
यदि आप मथुरा वृंदावन वाले कृष्ण को देखेंगे तो वहाँ माधुरी ही माधुरी आपको दिखेगी। चाहे वो बाल रूप में कृष्ण को देख लें, एक गोपाल के रूप में देख लें, गाय चराने वाले कृष्ण को देख लें, विभिन्न राक्षसों को कैसे मार रहे हैं उसको देखें, पर्यावरण के प्रति कितने सक्रिय हैं भगवान श्री कृष्ण आप देख सकते हैं। आडंबरादि के विरोध में कितने कार्य किए हैं भगवान ने आप देख सकते हैं। जो भी भगवान राक्षसों को मारा है, जैसे वत्सासुर हुआ, बकासुर हुआ, अघासुर हुआ, ये सब क्या है? ये पाखंड, आडंबर, दंभ, पाप, इन्हीं सब के तो वो प्रतीक हैं एक तरह से देखा जाए तो।
बिल्कुल जी।
अघासुर का मतलब क्या? अघ मतलब पाप, पाप भी राक्षस है।
पाप, बिल्कुल।
कालीय दहन, कालीय दमन किया उन्होंने, वो अभिमान का प्रतीक है।
बिल्कुल।
तो एक तरह से देखा जाए तो भगवान ने अपनी लीलाओं के माध्यम से अनेक प्रकार की शिक्षा दी है। जल का संरक्षण, जल को शुद्ध किया है, पर्यावरण को शुद्ध किया है। यहाँ तक कि चीरहरण लीला के बाद अपने मित्रों को बैठा करके एक एक वृक्ष का महत्व बता रहे हैं। बारह प्रयोजन उन्हें दिखाए हैं कि इन वृक्षों के प्रयोजन क्या हैं, और वृक्षों को दिखा करके मनुष्यों से कहा है कि देखो इनका जीवन सार्थक है, ये वृक्षों को देखो कि इनके यहाँ से कोई निराश्रित होकर के विफल होकर नहीं लौटता है।
जी।
फल, पुष्प, पत्र, छाया, जो भी आएगा वृक्ष कुछ न कुछ उनको देगा ही। इसी तरह हमारा भी जीवन होना चाहिए। तो आप यदि गोकुल वाले कृष्ण को देखेंगे तो आप देखेंगे कि कृष्ण तो हमारे बीच में ही एक बालक से हैं, एक सुंदर जो बिल्कुल हमसे जुड़े हुए दिखेंगे वो।
जी।
तो निश्चित है कि उनके प्रति आपकी रुचि बढ़ेगी, आपका झुकाव बढ़ेगा। मथुरा के कृष्ण को देखेंगे तो एक अलग रूप में मिलेगा, द्वारिका के कृष्ण को देखेंगे तो एक अलग रूप मिलेगा। तो भगवान श्री कृष्ण ने अपने अवतार में इतनी लीलाएं की हैं और उनके द्वारा इतने अच्छे अच्छे संदेश दिए हैं जिससे कि व्यक्ति जुड़ जाएगा। कहाँ जाएगा? उनकी इतनी लीलाएं मधुर हैं कि वो जो भी जाए, एक बार जाए, वो बंसी की तरह खींच, बंसी होती है ना मछली फंसाने के लिए, उसे बंसी में चारा लगाते हैं और जो मछली उसे खाती है वो फंस जाती है, फिर बाहर नहीं जा निकल पाती है।
हम्म।
भगवान कृष्ण के नाम में भी क्री में देखेंगे ना, बंसी की तरह है वो।
जी।
आकर्षती थी कृष्ण कहते भी हैं, जो खींच ले उसी का नाम कृष्ण है।
बहुत ही सुंदर डॉक्टर साहब जी।
तो भगवान की लीलाएं ऐसी हैं कि वो किसी को खींच लेती हैं, इसलिए इसकी लोकप्रियता शुरू में भी रही है, आज भी है, आगे भी रहेगी।
जी। बिल्कुल, और बंसी बजैया और सबके मोहन हैं, मनमोहक हैं, और हमेशा भगवान में तो अगाध एक कह सकते हैं कि आकर्षण के प्रतीक तो भगवान हैं ही, और जहाँ आकर्षण होगा वहाँ शांति होगी, वहीं उमंग होगा, वहीं उत्साह होगा।
बिल्कुल बिल्कुल जी।
बिल्कुल।
डॉक्टर साहब, आपने हमें बताया था प्रकाश जी, व्रत के बारे में अभी आपने इस कार्यक्रम में जिक्र भी किया कि फल जो मिलता है, पुत्र प्राप्ति होती है, इस पर एक बार हम दोबारा से आएंगे कि कृष्ण जन्माष्टमी का जो फल है, व्रत का जो फल है, इस पर आप थोड़ा सा अपने विचार जो प्रमुखता के साथ में रखें।
जी। हम्म। जी बिल्कुल।
जी।
इसमें हम इसको इस रूप में देख सकते हैं, जो हमारी मनः कामना है, जो हमारी भावना है, जिस कामना से हम व्रत, उपवास या पूजन कर रहे हैं, उसकी हमको प्राप्ति होती है।
जी। बिल्कुल।
तो एक तरह से यदि हम ये कहें कि जो हमारी कामनाएं हैं, जिस कामना से हमने व्रत, पूजन और उपवास किया, उसकी प्राप्ति हो गई तो वही फल हो गया।
जी।
तो जो आ, मानव हैं, जो माताएं बहनें हैं, जो भी भाई बंधु हमारे हैं, पूजन या व्रत करते हैं, उनकी कामनाएं क्या हैं? तो बद्धो मुच्चेत बंधनात्, कोई बंधन में है तो वो बंधन से मुक्त होगा।
जी।
अब बंधन किस प्रकार का है, उसने किस कामना से व्रत उपवास किया, तो जैसे आ, संतान प्राप्ति के लिए जिन माता बहनों ने किया है उनको संतान प्राप्ति हो गई, तो इस व्रत का यानी कि ये फल हो गया।
जी।
तो वह ये हम कह सकते हैं कि जिन भक्तों ने, जिन अर्चकों ने जिस कामना से भगवान श्री कृष्ण की उपासना की, पूजा की, अर्चन किया, वंदन किया, उनकी उन उन कामनाओं की पूर्ति ही इसका फल है। सामान्य रूप से हम इसमें यह कहते हैं कि कई हमारे जो दुर्गुण हैं उनको ये दूर करता है।
बिल्कुल।
अभी भगवान की विभिन्न लीलाओं की यहाँ पर चर्चा की गई।
जी।
मैं ये कह सकता हूँ कि जैसे कृष्ण और सुदामा सखा हैं आपस में, तो इनकी जो मैत्री है ये तब भी उस युग से लेकर के आज तक प्रासंगिक है।
जी। बिल्कुल।
तो आम जब भारतीय जनमानस में या पूरे विश्व में हम ये देख सकते हैं तो भगवान की पूजा करने के जो फल हैं वो आपकी कामनाओं पर आधारित होते हैं, किस कामना से किया जा रहा है, और कहीं-कहीं निष्काम भी कर लेते हैं।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, और बिल्कुल, और कहते भी हैं जिसकी भावना जैसी होगी प्रभु मुहूर्त लागे वैसी।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल,
बिल्कुल, ये बिल्कुल सही बात है। डॉक्टर साहब, हम आपसे जानना चाहेंगे शैलेश जी, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, और कर्म ही पूजा है, और भगवान की जो कर्मवाद का जो सिद्धांत है, ये आप जरा हम इस विषय पर, इस बात पर प्रकाश डालें बहुत संक्षेप में। जी डॉक्टर साहब।
बिल्कुल, अभी आपने फल के बारे में पूछा था, वही आपने बहुत अच्छा बताया।
जी।
यदुद्देश्य क्रियायाम प्रवृत्ति तत्फलम कहा गया है।
जी।
जिस उद्देश्य से आप कर्म करते हैं वही उद्देश्य आपका फल होता है। आप जिस भाव से, अभी आपने बड़ा सुंदर कहा कि जाके रही भावना जैसी,
मेरी भावना जैसी
जी।
तो वो फल उसको मिलता है। और भगवान ने तो अपने मुझसे कहा है कि एके नैव उपवासेन कृतेन कुरु नंदन सर्व जन्म कृत ही पापैर्मुच्यते नात्र संशयः।
जी।
एक ऐसा उपवास है कृष्ण अष्टमी वाला उपवास कि एक ही उपवास से सारे जन्म के पाप को नष्ट कर देता है, एक ही उपवास से।
बिल्कुल। जी।
तो इसके फल के बारे में तो बहुत कुछ बताया गया है। दूसरा आपने कर्मवाद पर पूछा, तो भगवान ने गीता में तो कहा है, वो प्रसिद्धि है, कर्मण्य कर्मण्येवाधिकारस्ते माँ फलेषु कदाचन।
बिल्कुल।
कभी भी कर्म से विमुख नहीं होना चाहिए, अपने कर्म का पालन, अपने कर्तव्य का पालन हमेशा करना चाहिए।
बिल्कुल।
और गीता में आगे जाकर भगवान स्वयं कहते भी हैं कि स्वकर्मणा तमभ्यर्च्य सिद्धिम विन्दति मानवः। भगवान की पूजा अपने कर्मों से करके व्यक्ति सिद्धि को प्राप्त कर सकता है। उसी प्रसंग में एक जगह और कहते हैं कि स्वे स्वे कर्मण्यभिरतः संसिद्धिम लभते नरः। यदि अपने कर्तव्य का पालन कोई व्यक्ति करता है तो उस समुचित कर्तव्य पालन से ही सारी सिद्धियां प्राप्त हो जाती हैं, कोई अलग से अनुष्ठान आदि की आवश्यकता नहीं, कर्म ही पूजा बन जाता है वो।
बिल्कुल। जी।
तो कर्म यही नहीं, जब श्रीमद् भागवत के अनुसार जब इंद्र पूजा का निषेध किया भगवान ने इंद्र के अभिमान को तोड़ने के लिए जिस समय, तो उस समय जो बड़ा सुंदर भागवत में उपदेश दिया है उन्होंने कर्मवाद पर, और सीधे कहा है कि कर्मैव गुरुरीश्वरः।
जी।
वहाँ आया है कि मित्र, गुरु, सखा जो कुछ है वो कर्म ही है। और कौन सा कर्म? तो वर्त अंजसा ये न वर्तेत तदेव ही तस्य दैवतम, ऐसे करके कुछ एक श्लोक आया है। उसका भाव यह है कि जिस व्यक्ति का जो कर्म है वह कर्म उसके लिए देवता है, और उस बुद्धि से अपने कर्म को करके ही व्यक्ति सिद्धि को प्राप्त कर सकता है। और इतना सुंदर कर्मवाद पर पूरा गीता तो है ही, श्रीमद् भागवत में भी है।
जी।
तो कर्मवाद पर भगवान का यही है कि एक वाक्य में यदि कहें तो भगवान का उपदेश यही है कि परमात्मा में विश्वास रखकर कर्म समर्पण भाव से जो कुछ हम करें इस भाव से कर्म करें।
जी। बिल्कुल। जी डॉक्टर साहब, बहुत ही अच्छा आपने बोला, समय की जरा बाध्यता है, बहुत ही सुंदर आपने विचार रखे।
जी जी जी,
आप दोनों मेहमान हमारे साथ इस कार्यक्रम में जुड़े, आप दोनों का हम धन्यवाद करते हैं।
धन्यवाद।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दर्शकों, ये था आज का कार्यक्रम जिसमें आज हमने कृष्ण जन्माष्टमी की प्रासंगिकता पर बातचीत की। आशा है आपको एक कार्यक्रम पसंद आया होगा। अगले अंक में आ, आपके साथ फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।